Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हम कर चुके हैं Class-9 का चैप्टर नंबर 14 का Part-1 और आज हम करने जा रहे हैं Part-2, जिस चैप्टर का नाम है भारत की जलवायु। और हम इसमें बात करेंगे आज भारत की जो ऋतुएँ हैं उनके बारे में। हमने क्वेश्चंस में देखा था पिछले कि जो ऋतुएँ होती हैं भारत में वो दो तरीके से देखी जाती हैं। जब मौसम विभाग के अनुसार देखा जाए तो चार ऋतुएँ होती हैं भारत के अंदर, लेकिन जब हमारे भारतीय साहित्यों में के हिसाब से अगर देखा जाता है तो ऋतुएँ छह होती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन कर चुके हैं तो ट्वेंटी सिक्स से स्टार्ट करते हैं। और ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, शीत ऋतु में तापमान गिरावट यानी औसत 15 डिग्री या उससे भी कम के क्या कारण है? शीत ऋतु में जो तापमान गिरावट होती है उसके क्या कारण है? तो देखिए दो कारण होते हैं इसके, सूर्य का दक्षिणायन होना और समुद्र से दूरी। यानी सब देखिए हमारा भारत देश कहाँ पे है? हमारा देश जो है अर्थ, जब भारत का आप ग्लोब देखते हो, जब अर्थ का आप ग्लोब देखते हो तो आपको देखने को मिलेगा जो उत्तरी गोलार्ध है उस हिस्से में हमारा भारत है। लेकिन जब सूर्य दक्षिणायन यानी दक्षिणी गोलार्ध में चला जाता है तो उस स्थिति में क्या होगा? सूर्य की तिरछी किरणें पड़ेंगी, तो सूर्य से जितनी गर्मी मिल सकती है उससे कम मिलेगी, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? तापमान में कमी होगी। इसी तरीके से समुद्र से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है टेम्परेचर कम होता चला जाता है, है ना। तो जैसे जैसे दूरी बढ़ेगी वैसे टेम्परेचर कम होगा। तो इस वजह से क्या होता है, उत्तरी भारत का टेम्परेचर दक्षिणी भारत के बजाय कम होता है, यानी दक्षिणी भारत का जब ज्यादा होता है जब उत्तरी भारत का कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तरी भारत का शीत ऋतु में औसत तापमान क्या रहता है? उत्तरी भारत का शीत ऋतु में औसत तापमान क्या रहता है? तो शीत ऋतु में 21 डिग्री से भी कम हो जाता है ये टेम्परेचर। उत्तरी भारत का जो शीत ऋतु में औसत तापमान है वो 21 डिग्री से भी कम रहता है। और ये क्या है, मैंने अब बताया था, दक्षिण का अधिक रहेगा जब शीत ऋतु में औसत तापमान उत्तरी भारत में 21 डिग्री है तो उससे भी, लेकिन वहां पे दक्षिण का इसके बजाय ज्यादा टेम्परेचर रहेगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शीत ऋतु में भारत के किस भाग में उच्च वायुदाब मिलता है? शीत ऋतु में भारत के किस भाग में उच्च वायुदाब मिलता है? तो देखिए उच्च वायुदाब किस क्षेत्र में मिलेगा? उत्तर पश्चिमी भाग में। भारत का जो उत्तर पश्चिमी भाग है वहां पर उच्च वायुदाब का निर्माण होता है, यानी पूरे मध्य एशिया में इस प्रकार की स्थितियां बनती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शीत ऋतु में निम्न वायुदाब किस स्थान पर होता है? निम्न वायुदाब कहाँ होगा? निम्न वायुदाब होगा हिंद महासागर भाग में, और इसी वजह से मानसून का निर्माण होता है। शीत ऋतु में निम्न वायुदाब किस स्थान पर होगा? हिंद महासागरीय भाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तर पश्चिमी भाग में या मध्य एशिया में उच्च वायुदाब व हिंद महासागर में निम्न वायुदाब से निर्मित कौन सा मानसून बनता है? मैंने बताया था कि जब एक जगह उच्च दाब बने, एक जगह निम्न वायुदाब बने तो क्या होगा? क्या होगा? जहां निम्न वायुदाब है वहां पर क्या होगा? वहां गर्मी ज्यादा होगी, तभी निम्न वायुदाब निर्मित होता है। क्यों? क्योंकि जैसे गर्मी होगी हवा ऊंची चली जाएगी तो वहां का जगह खाली हो जाएगी। तो आसपास की जो जगह है जहाँ उच्च वायु दाब होगा, जहाँ इतनी गर्मी नहीं होगी, वहाँ वायु ठंडी होगी तो ऊपर नहीं उठेगी गर्म नहीं होने की वजह से। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? जहाँ निम्न वायु दाब होगा वहाँ उच्च वायु दाब से वहां से पवनें चलना चालू हो जाएंगी। तो कहाँ से पवनें कहाँ चलती हैं? हमेशा याद रखिए, उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ बढ़ती हैं हमेशा पवनें। तो ऐसी स्थिति में क्या बनेगा? मानसून बनेगा। और मानसून कौन सा बनेगा? जब उत्तरी पूर्वी मानसून कहलाता है। ये कौन सा मानसून कहलाएगा? ये उत्तरी पूर्वी मानसून कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शीत ऋतु में भारत के दक्षिण में किस क्षेत्र में वर्षा होती है? शीत ऋतु में भारत के दक्षिण में किस क्षेत्र में वर्षा होती है? तो देखिए, जब आपका ये मानसून सत्र होता है तब आपका तमिलनाडु के जो पूर्वी तटीय क्षेत्र हैं, तमिलनाडु के जो पूर्वी तटीय क्षेत्र हैं, उत्तरी मा, पूर्वी मानसून द्वारा यहाँ पर वर्षा होती है। तो उत्तरी पूर्वी मानसून द्वारा तमिलनाडु के पूर्वी तटीय क्षेत्रों में वर्षा होती ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिमी विक्षोभ यानी भूमध्य सागरीय चक्रवात द्वारा वर्षा किस फसल के लिए वरदान कहलाती है? पश्चिमी विक्षोभ की जो वर्षा होती है या भूमध्य सागरीय चक्रवात से जो वर्षा होती है वो किस प्रकार की फसल के लिए वरदान कहलाती है? तो हम जानते हैं रबी की फसल के लिए जो ये मानसून बनता है, जो पश्चिमी विक्षोभ से जो वर्षा होती है ये रबी की फसल के लिए वरदान कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिमी विक्षोभ को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? पश्चिमी विक्षोभ से हो सकता है कि आप थोड़े से परेशान हो गए हो या याद नहीं आ रहा हो, तो पश्चिमी विक्षोभ को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? मावठ। और मावठ से निश्चित रूप से आपको याद आ गया होगा। जो ठंड में जो बरसात होती है उसको क्या बोलते हैं? उस वर्षा को हम पश्चिमी विक्षोभ की वर्षा कहते हैं, है ना। तो स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है इसको? मावठ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मावठ किन राज्यों को मुख्यतः प्रभावित करती है? मावठ जो होती है किन राज्यों में मुख्यतः प्रभावित करती है और कहाँ होती है ये? तो ये होती है जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में। जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में मावठ जो होती है वो पश्चिमी विक्षोभ से जो वर्षा होती है वो होती है यहाँ पर जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी के कारक हैं। ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी के कारक क्या हैं? तो ग्रीष्म ऋतु में देखिए, एक तो उत्तरार्ध सूर्य होता है, यानी उत्तर गोलार्ध में होता है है ना? दूसरा समुद्र से दूरी और तीसरा प्रति चक्रवात। ये तीन कारक हैं जो ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी का कारण बनते हैं। उत्तरार्ध सूर्य यानी सीधी किरणें आ रही होती हैं उस वक्त, समुद्र से दूरी और प्रति चक्रवात, ये सभी कारक हैं किसके? ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी भारत का तापमान कितना हो जाता है? ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी भारत का तापमान कितना हो जाता है? तो ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी भारत का 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर चला जाता है और दक्षिणी भारत में तुलनात्मक ठंडा होता है। पश्चिमी देखिए, जब ये अधिकतम की बात की जा रही है, 50 डिग्री इक्यावन डिग्री यहाँ तक टेम्परेचर उत्तरी भारत में चला जाता है। लेकिन दक्षिणी भारत में जब शीत ऋतु की बात थी तो वहाँ पर उत्तरी भारत ठंडा था और दक्षिणी भारत गर्म था। लेकिन जब ग्रीष्म ऋतु की बात की जाए तो यहाँ पर उत्तरी भारत ज़्यादा गर्म होता है बजाय कि दक्षिणी भारत के। तो दक्षिणी भारत इस समय उत्तरी भारत के तुलनात्मक ठंडा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रीष्म ऋतु में भारत के उत्तरी भाग में कैसा वायुदाब निर्मित होता है? ग्रीष्म ऋतु में भारत के उत्तरी भाग में कैसा वायुदाब निर्मित होता है? तो देखिए, जहाँ गर्मी है वहाँ पर पवनी ऊपर उठेंगी और जब पवनी ऊपर उठेंगी तो कैसा बन, बनेगा? निम्न वायुदाब निर्मित होगा। तो निम्न वायुदाब कहाँ कहाँ बनता है? राजस्थान और पंजाब में अति निम्न वायुदाब भी बनता है। देखिए, उत्तरी भारत में पूरे में ही निम्न वायुदाब बनता है, लेकिन राजस्थान और पंजाब की बात करें तो यहाँ अति निम्न वायुदाब का निर्माण होता है, यानी यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी होती है जिससे पवनें ऊपर उठ जाती हैं और यहाँ पर क्या होता है? निम्न वायुदाब निर्मित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तरी भारत मुख्यतः राजस्थान में चलने वाली पवनें लू, जिनको हम स्थानीय पवनें भी के तौर पे भी जानते हैं, हम पूरी पुरानी क्लास में पढ़ चुके हैं इनके बारे में। उत्तरी भारत में चलने वाली पवनें लू किस ऋतु में चलती हैं? तो इस बात का क्वेश्चन मुझे पता है कि आप सभी को पता होगा और सभी जानते हैं। इसका आंसर है ग्रीष्म ऋतु। ग्रीष्म ऋतु में लू जो है वो चलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रीष्म ऋतु में पश्चिमी बंगाल में आंधी तूफान के मौसम को किस नाम से जाना जाता है? ग्रीष्म ऋतु में जो पश्चिम बंगाल के अंदर आंधी तूफान का जो मौसम होता है उसको किस नाम से जानते हैं, क्या कहा जाता है उसको? तो उस काल को कहा जाता है काल वैसाखी। ये जो टाइम होता है जब ग्रीष्म ऋतु में पश्चिम बंगाल के अंदर आंधी तूफानों का जो मौसम होता है उसको काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिण भारत में मालाबार तट के निकट ग्रीष्म ऋतु में होने वाली वर्षा क्या कहलाती है? दक्षिणी भारत में मालाबार तट के निकट ग्रीष्म ऋतु में होने वाली वर्षा क्या कहलाती है? देखिए, जब ठंड में वर्षा हुई थी उत्तरी भारत में तो उसको हमने मावठ कहा था। और जब यही मालाबार तट के निकट होती है दक्षिणी भारत में, और वो भी कब? ग्रीष्म ऋतु के अंदर, तो उस वो वर्षा क्या कहलाएगी? आम्र वर्षा कहलाती है। वो क्या कहलाएगी? आम्र वर्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रीष्म वर्षा में कहवा उत्पादन वाले क्षेत्रों की वर्षा को किस नाम से जाना जाता है? ग्रीष्म वर्षा में कहवा जो उत्पादन वाले जो क्षेत्र हैं उसमें वर्षा को किस नाम से जाना जाता है उस वक्त होने वाली को? तो उसको फूलों की बौछार या चेरी ब्लॉसम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फूलों की बौछार या चेरी ब्लॉसम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किन राज्यों में ग्रीष्म ऋतु में तूफानों के साथ ओलावृष्टि भी हो जाती है? किन राज्यों में ग्रीष्म ऋतु में तूफानों के साथ ओलावृष्टि भी हो जाती है? ऐसा हो जाता है ग्रीष्म ऋतु में कहाँ पर? पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड और असम आदि जैसे जो राज्य हैं यहाँ पर इस प्रकार की घटनाएँ देखने को मिलती हैं। यहाँ पर तूफानों के साथ ओलावृष्टि भी हो जाती है ग्रीष्म ऋतु के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस ऋतु को भारतीय कृषि के लिए जीवनदायी ऋतु कहा जाता है? किस ऋतु को भारतीय कृषि के लिए जीवनदायी ऋतु कहा जाता है? तो इस चीज का अभिप्राय आप इस बात से लगा सकते हैं, मानसून, मानसूनी जलवायु, मानसून आना, हम चारों घुमा फिरा कर किसके बारे में बात करते हैं? मानसून के बारे में। और मानसून काल क्या होता है? वर्षा काल होता है। वर्षा काल को ही क्या कहा जाता है? एक तरीके से मानसून काल कहा जा रहा है यहाँ पे। तो मानसून काल जो है हमारे यानी जीवनदायी ऋतु क्या कहलाएगी? वर्षा ऋतु होगी, है ना। तो भारतीय कृषि के लिए जीवनदायी ऋतु क्या है? वर्षा ऋतु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस ऋतु के पश्चात वर्षा ऋतु का आगमन होता है? किस ऋतु के पश्चात वर्षा ऋतु का आगमन होता है? तो देखिए, गर्मी के बाद हमेशा वर्षा ऋतु का आगमन होता है। क्यों? क्योंकि गर्मी होने से उत्तरी भारत में निम्न वायु दाब निर्मित होता है और हिंद महासागर में उच्च वायु दाब निर्मित होता है। तो ऐसी स्थिति में पवनें कहाँ से चलेंगी? उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ चलेंगी। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? हिंद महासागर की पवनें आर्द्र होती हैं तो अपने साथ वर्षा का जल लेके आती हैं और वर्षा करने में सक्षम होती हैं। तो ये क्या होगा? ग्रीष्म ऋतु होगी। वर्षा से, वर्षा ऋतु से पहले कौन सी ऋतु होगी? ग्रीष्म ऋतु होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्षा ऋतु काल में किस क्षेत्र में निम्न वायु दाब केंद्रित होता है? वर्षा ऋतु काल में किस क्षेत्र में निम्न वायु दाब केंद्रित होता है? तो वर्षा ऋतु काल में कहाँ पे होगा? ये होगा राजस्थान के थार मरुस्थल साथ, सॉरी, राजस्थान के थार मरुस्थल, तिब्बत के पठार और पंजाब में। यहाँ पर देखिए, जब हमने बात करी थी थोड़ी देर पहले तो हमने देखा था कि सबसे ज्यादा निम्न वायु दाब ग्रीष्म ऋतु में कहाँ बनता है? राजस्थान में और पंजाब में बन रहा था, है ना। तो ऐसी स्थिति में जब वर्षा ऋतु काल होती है तो उस स्थिति में कहाँ निर्मित हो रहा होता है ये? राजस्थान के थार मरुस्थल, तिब्बत के पठार और पंजाब में ये इस निम्न वायुदाब की स्थिति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी पश्चिमी मानसून के कारक क्या हैं? दक्षिणी पश्चिम जो मानसून होता है उसके कारण क्या है? तो उसके कारण है उत्तरी भारत में निम्न वायु दाब और हिंद महासागर में उच्च वायु दाब होना। इसके बारे में हमने अभी बात करी ही है, क्योंकि उत्तरी भारत में निम्न वायु दाब होता है और हिंद महासागर में उच्च वायु दाब होता है। पवनें हमेशा कहाँ चलती हैं? उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ, और ऐसी स्थिति में क्या होगा? मानसून का निर्माण होगा, है ना। और जब हिंद महासागर से पवनें आएंगी तो अपने साथ आर्द्रता लेके आएंगी, है ना, और ऐसी स्थिति में वो वर्षा का कारण बनती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्राकृतिक संरचना के कारण दक्षिणी पश्चिम मानसून दो शाखाओं में बढ़ जाता है? किस प्राकृतिक संरचना के कारण दक्षिणी पश्चिमी मानसून दो शाखाओं में बढ़ जाता है? किन, किस वजह से बढ़ता है वो? तो वो है भारत के दक्षिणी प्रायद्वीपीय स्थिति की वजह से। भारत का जो दक्षिणी प्रायद्वीपीय स्थिति है वो जो मानसून है उसको दो शाखाओं में, यानी अरब सागरीय मानसून और पश्चिम बंगाल की खाड़ी का मानसून के रूप में दो शाखाओं में परिवर्तित कर देता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी पश्चिमी मानसून की अरब सागरीय मानसून शाखा भारत में सर्वप्रथम कहाँ टकराती है? मतलब सबसे पहले जो ये मानसून आता है दक्षिणी पश्चिमी मानसून, इसकी जो आपको पता है दो शाखाएं हो जाती हैं, एक अरब सागरीय और एक बंगाल की खाड़ी वाला, है ना। तो अरब सागरीय मानसून जो आएगा वो सबसे पहले कहाँ टकराएगा? निश्चित सी बात है कि हमारा जो भारत का जो निचला हिस्सा है यानी दक्षिणी भाग है उसमें टकराएगा। और जब कहाँ से आ रहा है? अरब सागर से आ रहा है, तो अरब सागर की तरफ ही होगा, यानी पश्चिम दक्षिण पश्चिम की स्थिति में आएगा। तो जब वहां टकराएगा तो वहां क्या है? वहां आपका है पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट से ये टकराता है और पश्चिमी घाट से टकराने की वजह से वहां पर जो पहाड़ियां हैं वहां से टकरा कर ये वहीं की वहीं वर्षा कर देता है। तो 250 से 300 सेंटीमीटर वर्षा यहाँ होती है इन दक्षिणी पश्चिम मानसून की अरब सागरीय मानसून द्वारा। देखिए एक बात आपको बात कर दूं, वैसे तो ये क्वेश्चन केवल जानकारी का है, ये क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन फिर भी आपको जानकारी होनी चाहिए क्योंकि एग्जाम में कई बार घुमा फिरा कर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब ये कहा जाए कि अरब सागरीय मानसून और जब बंगाल की खाड़ी का जो मानसून दो शाखाओं में बनता है तो इसमें से कौन सा ज्यादा ताकतवर होता है, यानी कौन सा ज्यादा वर्षा करता है, जब इनकी तुलना की जाए तो सब ज्यादा वर्षा अरब सागरीय मानसून द्वारा होती है। लेकिन, लेकिन क्या होता है, ये पश्चिमी घाट पर ही इसकी जो क्षमता होती है वो खत्म हो लेती है, ये ना के बराबर रह जाता है। क्यों? क्योंकि जो पहाड़ी से वहीं की वहीं टकरा कर ही बहुत ज़्यादा वर्षा कर बैठता है, तो 250 से 300 सेंटीमीटर वर्षा तो यहीं हो जाती है। फिर इसके और भी दो उपशाखाएं बनती हैं, उनके बारे में हम अभी बात करेंगे। और जो पश्चिमी घाट के आगे तो ये वर्षा कर ही नहीं पाता है क्योंकि वृष्टि छाया क्षेत्र में चला जाता है। वृष्टि छाया क्षेत्र के बारे में हम पढ़ चुके हैं पहले, है ना। तो वृष्टि छाया क्षेत्र यानी पहाड़ से टकरा गया तो पहाड़ की जो विपरीत वाला हिस्सा है वहाँ बादल पहुँच ही नहीं पाते, तो वहाँ वर्षा इतनी नहीं होती है। तो ऐसी स्थिति में वो हिस्सा क्या कहलाएगा? वृष्टि छाया क्षेत्र कहलाता है। तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर वर्षा कम होती है। और इसी तरह पश्चिमी घाट में सब ज़्यादा वर्षा होती है, तो 250 से 300 सेंटीमीटर औसतन वर्षा वहाँ पर देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरब सागरीय मानसून की कौन सी उपशाखा नर्मदा ताप्ती घाटियों से होकर बंगाल की खाड़ी से मिल जाती है? देखिए, जब अरब सागरीय मानसून है, पहला आपके पश्चिमी घाट से टकराया, उसके बाद इसकी एक और उपशाखा बनती है जो नर्मदा ताप्ती की जो घाटी है उसमें जो जगह मिलती है वहाँ से जाकर और उसके रास्ते से बंगाल की खाड़ी के मानसून से मिल जाता है। तो ये कौन सी उपशाखा कहलाती है? नागपुर उपशाखा कहलाती है। यानी अरब सागर की नागपुर उपशाखा है जो नर्मदा ताप्ती घाटी से होते हुए बंगाल की खाड़ी के मानसून से मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में आने वाली अरब सागरीय मानसूनी उपशाखा किस कारण वर्षा करने में अधिक सक्षम नहीं होती है? देखिए, तीसरी जो इसकी उपशाखा है, जो मुख्य उपशाखा है, वो राजस्थान से होते हुए आती है। तो राजस्थान में आपको पता है राजस्थान शुष्क है। क्यों है? क्योंकि वहाँ पर जो अरब सागरीय मानसून से आने वाली वर्षा है उसको रोकने में के लिए कोई बाधा ही नहीं है हिमालय से पहले। तो ऐसी स्थिति में क्या है, राजस्थान वर्षा नहीं हो पाती है इस मानसून के द्वारा। क्यों? क्योंकि बीच में जो पहाड़ी क्षेत्र पड़ता है अरावली पर्वतमाला, वो भी इसके समानांतर है अरब सागरीय मानसून के। तो ऐसी स्थिति में पवनों के लिए बाधा नहीं बनती और पवनों के लिए बाधा नहीं बनती है तो हिमालय की तरफ निकल जाती हैं और वहां जाकर बरसती हैं। लेकिन राजस्थान जो उसके ऊपर से ही पूरा मानसून निकलता है वो सूखा रह जाता है। क्यों नहीं होता ऐसा? क्योंकि वर्षा करने में अधिक सक्षम नहीं होती, क्योंकि अरावली पर्वत के समांतर होने के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंगाल की खाड़ी का मानसून अवरोध के कारण कितनी उपशाखाओं में विभाजित हो जाता है? बंगाल की खाड़ी का जो मानसून अवरोध के कारण कितनी उपशाखाओं में विभाजित हो जाता है? मानसून की खाड़ी में जो अवरोध आता है उसकी वजह से ये दो उपशाखाओं में विभाजित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंगाल की खाड़ी का मानसून की पूर्वोत्तर भारतीय उपशाखा किन राज्यों को प्रभावित करती है? हमने देखा था बंगाल की खाड़ी जो है उसका मानसून में दो उपशाखाएं हो गई थी, जिसमें एक तो पूर्वोत्तर भारतीय उपशाखा है यानी पूर्वोत्तर भारत की तरफ निकल जाती है और दूसरा तराई क्षेत्र के माध्यम से दूसरी उपशाखा बनाता है। तो जो पूर्वोत्तर भारतीय उपशाखा है वो किन राज्यों को प्रभावित करती है? तो इसमें दो मुख्य हैं, वह है अरुणाचल प्रदेश और असम। यहाँ पर ये चली जाती है और यहाँ पे जो गारो पहाड़ियाँ हैं वहाँ से ये टकराती है और ये वहाँ बहुत ज़्यादा वर्षा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मौसिन राम स्थान में वर्षा अधिकता का कारण क्या है? मौसिन राम जो स्थान है, जहाँ को आपको पता है यहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होती है इसकी, तो मौसिन राम स्थान में वर्षा अधिकता का कारण क्या है? क्या है कारण? तो वह है बंगाल की खाड़ी का मानसून की भारतीय पूर्वोत्तर शाखा जो गारो पहाड़ियों से टकराकर भारी वर्षा करती है। कौन सी पहाड़ से? मैंने अभी बताया था गारो पहाड़ियां जो आती हैं पूर्वोत्तर मानसून जो उपशाखा है, भारतीय पूर्वोत्तर उपशाखा है जो बंगाल की खाड़ी के मानसून की, वो क्या करती है? वो अरुणाचल प्रदेश और असम क्षेत्र में बहुत वर्षा करती है, क्योंकि गारो पहाड़ियों से वहीं टकराकर वो भारी वर्षा का कारण बन जाती है, है ना। और इसी क्षेत्र में मौसिनराम जो स्थान है वो वर्षा बहुत ज़्यादा होने के लिए विश्व प्रसिद्ध है, क्योंकि यहाँ विश्व की सबसे ज़्यादा वर्षा मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंगाल की खाड़ी के मानसून की हिमालय तराई से बढ़ने वाली उपशाखा, दूसरी शाखा जो है बंगाल की वो कौन सी है? बंगाल की खाड़ी के मानसून से जो हिमालय तराई क्षेत्र से बढ़ती है वो दूसरी उपशाखा है। ये किन राज्यों को प्रभावित करती है? क्वेश्चन ये है, तो क्वेश्चन पे आंसर क्या है? बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड, यहाँ पर इन सभी को प्रभावित करते हुए ये चलती है। पश्चिमी पंजाब और राजस्थान में कम वर्षा यहाँ पे होती है। तो देखिए बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और उत्तराखंड यहाँ पर तो सामान्य वर्षा होती है, लेकिन जो बंगाल की खाड़ी से मान, आया मानसून है उसमें पश्चिमी पंजाब और राजस्थान में कम वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में शरद ऋतु में वायुदाब किस दिशा की ओर खिसकता है? भारत में शरद ऋतु में वायुदाब किस दिशा की ओर खिसकता है? तो आपको पता है शरद ऋतु की स्थिति में क्या होगा, वायुदाब इससे पहले क्या होता है, वर्षा ऋतु होती है। वर्षा ऋतु में क्या होता है, उत्तरी भारत में निम्न वायुदाब बना होता है और हिंद महासागर में उच्च वायुदाब बना होता है। तो जैसे जैसे मानसून आता जाता है वैसे वैसे ये जो वायुदाब है उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की तरफ खिसकने चालू हो जाता है। उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर वायुदाब किस दिशा में आता है? भारत में शरद ऋतु में वायुदाब जो है दक्षिण दिशा की ओर खिसकना प्रारंभ हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में असमान वर्षा होने के कारण वर्षा वितरण को कितने भागों में विभाजित किया गया है? देखिए भारत में कहीं वृष्टि छाया क्षेत्र है तो कहीं अरावली पर्वत जैसे समानांतर श्रेणियां पड़ जाती हैं मानसून के, तो कहीं हिमालय आ जाता है, तो कहीं गारो पहाड़ियां आ जाती हैं, तो कहीं प्रायद्वीपीय पठार भाग आ जाता है जो वृष्टि क्षेत्र में आ जाता है। तो ऐसी स्थिति में वृष्टि छाया क्षेत्र में आ जाता है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, अलग-अलग स्थानों पे अलग-अलग प्रकार की वर्षा वितरण स्थितियां बन जाती हैं। तो उस आधार पर जब हम भारत के क्षेत्रों को वितरण करते हैं तो ये मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं और चार भाग जो जिसमें एक में अधिक वर्षा हो रही है, कहीं साधारण वर्षा हो रही है, कहीं न्यून वर्षा हो रही है और कहीं जितनी रिक्वायर्ड है उतनी भी वर्षा नहीं हो पाती, यानी अपर्याप्त वर्षा होती है। तो चार भागों में इसको विभाजित किया गया है वर्षा वितरण क्षेत्र के आधार पर। अधिक वर्षा वाले क्षेत्र, साधारण वर्षा वाले क्षेत्र, न्यून वर्षा वाले क्षेत्र और अपर्याप्त वर्षा वाले क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार के वर्षा वितरण क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन मिलते हैं? किस प्रकार के वर्षा वितरण क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन मिलते हैं? तो कहाँ मिलेंगे वर्षा, ऐसा कौन सा वर्षा वितरण क्षेत्र होगा जहाँ उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन मिलते हैं? देखिए, सदाबहार वन कहाँ मिलते हैं? जहाँ रेगुलर पानी की पूर्ति होती रहे। तो ऐसे मतलब रेगुलर वर्षा कहाँ ज़्यादा होगी? तो वह होगी जहाँ अधिक वर्षा होगी और अधिक वर्षा वितरण वाले जो भाग हैं, वहाँ पर उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार के वर्षा वितरण क्षेत्र में मानसूनी वन मिलते हैं? मानसूनी वन एक प्रकार के मौसमी वन है है ना? यहाँ पे आपके पतझड़ का मौसम भी आएगा, यहाँ पे आपके हरा भरा स्थिति भी आएगी। जब वर्षा मानसूनी काल आएगा तब वो बिल्कुल हरा भरा हो जाएगा और जब ग्रीष्म ऋतु आएगी तब तक वो पूरी तरह झड़ चुका होगा। तो इस प्रकार अलग अलग प्रकार के वन यहाँ देखने को मिलते हैं। तो किस प्रकार के वर्षा वितरण क्षेत्र में मानसूनी वन मिलेंगे? तो आपको पता है, साधारण वर्षा वितरण वाले भाग में क्या मिलते हैं? मानसूनी वन देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अधिक वर्षा यानी 200 सेंटीमीटर से भी अधिक वितरण वाले क्षेत्र में आने वाले मुख्य क्षेत्र कौन से हैं भारत के? तो कौन से हैं ये? ये हैं असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, नागालैंड, मिजोरम। ये ये सब क्या है? ये आपकी जो सात बहनें हैं वो हैं। हिमालय की दक्षिणावर्ती तलहटी, पश्चिम बंगाल, बिहार, ये पूर्वोत्तर जो भारत है, झारखंड, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम तटीय मैदान और पश्चिमी घाट का पश्चिमी ढाल वाले भाग, यानी उत्तर पूर्वी भारत और पश्चिमी जो तटीय और पश्चिमी घाट का जो मैदान है, पश्चिमी ढाल वाले भाग, यहाँ पर बहुत ज़्यादा वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साधारण वर्षा वाले जो हैं 100 से 200 सेंटीमीटर तक की वर्षा जहाँ सामान्य तौर पे होती है, वो मुख्य क्षेत्र कौन से हैं? तो कौन से हैं? पश्चिमी घाट के जो पूर्वोत्तर ढाल हैं उनमें 100 से 200 सेंटीमीटर तक की वर्षा होती है। इसी तरह दक्षिण पश्चिम बंगाल है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, उड़ीसा, दक्षिणी पूर्वी उत्तर प्रदेश, हिमालय के जो तराई क्षेत्र है, पूर्वी तमिलनाडु आदि क्षेत्र जो हैं वहाँ पर क्या है, साधारण वर्षा होती है जो कि 100 से 200 सेंटीमीटर के मध्य रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, न्यून वर्षा यानी 50 से और 100 सेंटीमीटर के बीच में जहाँ वर्षा होती है ऐसे क्षेत्र कौन से हैं? न्यून वर्षा वितरण वाले क्षेत्र कौन से हैं कहलाते हैं? दक्षिणी प्रायद्वीप का आंतरिक भाग, पूर्वी राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दक्षिणी उत्तर प्रदेश, उत्तरी व दक्षिणी आंध्र प्रदेश और मध्य पूर्वी महाराष्ट्र। ये सभी कैसे क्षेत्र हैं? ये न्यून वर्षा वाले क्षेत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अपर्याप्त वर्षा वितरण वाले क्षेत्र में आने वाले मुख्य क्षेत्र हैं। अपर्याप्त वर्षा मतलब 50 सेंटीमीटर से भी जहां कम वर्षा होती है ऐसे क्षेत्र कौन से हैं? तो ऐसे क्षेत्र कौन से हैं? हम जानते हैं तमिलनाडु का जो रायलसीमा भाग है, कच्छ है गुजरात में, पश्चिमी राजस्थान का जो हिस्सा है, पश्चिमी राजस्थान में पश्चिमी पंजाब जो है और लद्दाख, ये सभी ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर अपर्याप्त वर्षा होती है, 50 सेंटीमीटर से भी कम बरसात होती है। ठीक है, तो आज का इस वीडियो को यहीं पे मैं समापन की ओर ले जाता हूं और मिलते हैं इसके लास्ट पार्ट और एक बनेगा जिसमें हम राजस्थान की जलवायु के बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, और उसी के साथ आपका ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।